नमस्कार साथियों, VetSolution चैनल में आपका स्वागत है। मैं गुरप्रीत सिंह। ये जो आप बकरी देख रहे हो, इसको बार बार पेट दर्द हो रहा था और खाना पीना बंद था इसका, टेम्परेचर भी सब नॉर्मल आ रहा था और बच्चों की मूवमेंट बहुत कम थी। तो वेजाइनल पाल्पेशन कर किया तो अपने सर्विक्स का मुंह नहीं खुला हुआ था। तो फैसला लिया कि सिजेरियन करेंगे। सिजेरियन करके इसके जो किड्स है वो बाहर निकाले। तो एक किड है वो डेड था और एक की सांसें चल रही थी। तो इसकी जो हिस्ट्री है, इसको लंबे टाइम से पेट दर्द था और हल्का सा ब्रोंकाइटिस था, खांसी कर रही थी बार बार, वीकनेस बहुत ज़्यादा था और जिसके कारण सर्विक्स का मुंह भी नहीं खुल पाया और इसका सिजेरियन करना पड़ा। तो सिजेरियन में जो फिट्स है, एक की सांसें चल रही थी वो भी डेड हो गया क्योंकि बहुत ज़्यादा कमज़ोर थे। इनकी माँ कमज़ोर थी तो ये भी कमज़ोर थे। तो इसका अपने ट्रीटमेंट किया तीन दिन तक एंटीबायोटिक के साथ और सपोर्टिव थेरेपी में, फ्लूइड थेरेपी में भी इसको फ्लूइड लगाया। तो अभी ये गोट है, स्वस्थ है, बच्चे इसके मर गए हैं और अभी ये नॉर्मल है और वीकनेस बहुत ज़्यादा है इसमें। तो वीकनेस के लिए अपने इसको अलग से सिर्फ स्टार्ट किया, जिसके कारण ये जल्दी स्वस्थ हो जाए और आगे बच्चे देने में समर्थ हो। धन्यवाद दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और।